नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल देखा होगा, आज मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ RIMC JUNE 2024 के एग्ज़ाम के लिए। किस तरीके से rimc का NOTIFICATION आएगा, किस तरीके से आप फॉर्म्स को मंगाएंगे, एप्लीकेशन फॉर्म्स को, और किस तरीके से आप उस एप्लीकेशन फॉर्म को भर के भेजेंगे अपने रिस्पेक्टिव सेंटर्स में। आइए इसके बारे में बात करते हैं। तो आज का वीडियो rimc के एस्पिरेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एंड तक बने रहिएगा। मेरा नाम है सूरज आर्या और आप देख रहे हैं Defence Officers Academy का YouTube channel. Let's get start. देखिए, सबसे पहले मैं NOTIFICATION की बात करना चाहता हूँ। ये लास्ट ईयर का NOTIFICATION है जो लगभग आया था 3 फरवरी 2023, थर्ड ऑफ फरवरी 2023। तो जो इस बार का NOTIFICATION है वो भी लगभग 3 फरवरी या हम कह सकते हैं फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी 2024 में आ जाएगा। ओके, तो इस NOTIFICATION में क्या-क्या इंपॉर्टेंट डिटेल्स रहती हैं, आइए उसके बारे में बात करते हैं। वो आप लोगों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। ओके, जिसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, फॉर्म को कैसे मंगवाएं उसके बारे में भी बात इसी NOTIFICATION में करी जाएगी। ठीक है, तो जैसे हम थोड़ा सा नीचे आएंगे, देखिए ये NOTIFICATION RIMC का ऑफिशियल NOTIFICATION है। काफ़ी लंबा चौड़ा NOTIFICATION होता है। इसमें स्पेसिफिक एग्जाम्स के बारे में, सब्जेक्ट्स, कितने मार्क्स का पेपर है, वो सारी डिटेल्स इसमें दी रहती हैं। ओके, तो इसके बारे में हम किसी और वीडियो में बात करेंगे, लेकिन फिलहाल इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। इस बार का एलिजिबिलिटी मैं यहीं से निकाल के आपको दे देता हूँ। ठीक है, तो जो इस बार का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सबसे पहले ये है that candidate should either be studying in class seventh और passed class seventh from any recognised school at the time of admission of RIMC, और वो होने वाला है फर्स्ट जनवरी 2025। ठीक है, क्योंकि जून 2024 का जो एग्जाम होगा उसका एडमिशन होगा नेक्स्ट ईयर फर्स्ट ऑफ जैन 2025 में, और उस वक्त बच्चा क्लास सेवन्थ में होना चाहिए या क्लास सेवन्थ पास हो जाना चाहिए। ठीक है, this is very important, confusion रहता है पेरेंट्स को। देखिए, एज का ब्रैकेट तो 11.5 से 13 है। बच्चे इसी एज को देखते हैं, पेरेंट्स इसी एज को आइडेंटिफाई करते हैं कि मेरा बच्चा तो अभी 11.5 और 13 के बीच में है, इसका मतलब rimc का एग्जाम दे सकता है। आप ईजीनेस के लिए इस एज के विंडो को देखा करें। ठीक है, बेसिकली होता क्या है ना, बच्चे की एज 11.5 से 13 होनी चाहिए during the time of admission, वो है 1 जनवरी 2025। और आप during the time of admission ना देखते हुए उसको अभी का देखते हैं या उसको आप एग्जाम डेट का देखते हैं, तो आपको लगता है कि आपके पास अटेम्प्ट्स हैं या नंबर ऑफ चांसेस हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो आप क्या करें, बहुत सिंपल है, आप इस एज के ब्रैकेट को देखिए, सेकेंड जनवरी 2011 से लेकर एक जन-, 1 जुलाई 2012, ये पिछले साल का है, तो इस बार का क्या होगा, इस बार के जून वाले एग्जाम के लिए क्या होने वाला है, सेकेंड ऑफ जैन।
2012, ओके, 11 का 12 कर दिया, से लेकर फर्स्ट ऑफ जुलाई 2013। तो ये जो नया NOTIFICATION आएगा उसमें ये एज ब्रैकेट ही दिया होगा जो मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूँ। This is going to be the age bracket. तो आप क्या देखिए, एक तो ये देखिए कि फर्स्ट जनवरी 2025 तक आपका बच्चा सेवेंथ में या सेवेंथ पास होगा या नहीं होगा, ये आपने देखना ज़रूरी है। दूसरी चीज़ आपने ये देखनी ज़रूरी है कि क्या उसकी एज 2 जनवरी 2012 या 1 जुलाई 2013 के बीच में आ रही है या नहीं आ रही है। ओके, अगर आ रही है तो he is eligible for the RIMC exam. अच्छा, उसके बाद फिर रिटन एग्जाम के बारे में दिया है कि मैथ्स का पेपर साढ़े नौ बजे स्टार्ट होता है, साढ़े नौ से ग्यारह, ठीक है, डेढ़ घंटे का मैथ्स का पेपर है। जीके का पेपर फिर बारह से एक, एक घंटे का है, और फिर इंग्लिश का पेपर होता है ढाई से साढ़े चार, दो घंटे का पेपर होता है। ट्वेंटी फोर आवर्स फॉर्मेट रहता है, आर्मी वाले बहुत प्रीफर करते हैं। मैं अपने बच्चों से भी कहता हूँ कि आपको ट्वेंटी फोर आवर्स फॉर्मेट मालूम होना चाहिए टाइम का, ए एम पी एम का कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई लफड़ा नहीं, ठीक है। देखिए फोर्टीन थर्टी आवर्स मतलब ढाई बजे, सिक्सटीन थर्टी आवर्स मतलब शाम के साढ़े चार, कोई ए एम पी एम का लफड़ा नहीं, ठीक है। तो ये सारी टाइमिंग्स रहती हैं इसमें। उसके अलावा आप बच्चों को बताया जाता है कि रिटर्न के बाद बच्चों का इंटरव्यू होगा, वो सारी डिटेल्स इसमें रहती है। रिजल्ट्स के लिए आप वेबसाइट देखिए, ये सारी चीज़ें मेंशन रहती है। तो ये था पहला स्टेप। पहला स्टेप क्या है कि फरवरी में NOTIFICATION आएगा। NOTIFICATION आएगा, आप देखेंगे, डेट ऑफ बर्थ चेक करेंगे, आप इसी वीडियो से कर सकते हैं कि आपका बच्चा एलिजिबल है या नहीं है। और अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए या अगर आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम है बच्चे के अटेम्प्ट्स को आइडेंटिफाई करने में, तो नीचे दिए गए नंबर्स पे आप ज़रूर संपर्क करें। हम आपके लिए आपकी, आपके बच्चे के नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स को आइडेंटिफाई करके हम आपको बताएंगे। ओके, तो आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। तो NOTIFICATION आ गया फरवरी में। फरवरी में जैसे NOTIFICATION आएगा फिर आप एप्लीकेशन फॉर्म्स को कैसे ऑब्टेन करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। देखिए, एप्लीकेशन फॉर्म को ऑब्टेन करने के दो तरीके हैं। या तो अगर आप देहरादून में रहते हैं, ठीक है, अगर आप देहरादून में रहते हैं तो आप खुद जाकर RIMC जाकर खुद एप्लीकेशन फॉर्म ले, ले, ले सकते हैं। फाइव हंड्रेड रुपीज़ का आता है। अच्छा, एक और पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस बार ऐसी बातें चल रही हैं, I am not sure hundred percent कि इस बार से RIMC के जो फॉर्म्स हैं वो ऑनलाइन भरे जाएंगे। तो हम लोग जो पुराना फॉर्मेट चला आ रहा है उस फॉर्मेट में हम लोग ये वीडियो बना रहे हैं। अगर ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन RIMC की तरफ से आती है कि इस बार RIMC के फॉर्म्स ऑनलाइन भरे जाएंगे तो उसके बारे में भी पूरी जानकारी हम आप लोगों को देंगे। तो इसलिए हमारे आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके ओके, चलिए, तो जो पुराना तरीका चला आ रहा है, मैंने कहा था ना दो तरीके हैं। एक तो आप क्या कर सकते हैं, आप RIMC गए, आप देहरादून के निवासी हैं, उत्तराखंड के निवासी हैं और आप देहरादून जा सकते हैं, तो आप गढ़ी कैंट में जाएंगे जहाँ पर Rashtriya Indian Military College है, वहाँ पर आप जाएंगे गेट में, ठीक है, और वहाँ पर आपको आपका फॉर्म मिल जाएगा। फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको डिपॉजिट करने पड़ते हैं। कुछ बच्चे की डिटेल्स वो मांगते हैं, date of birth and all, and you will get the form. पाँच सौ रुपये में आपको फॉर्म मिल जाएगा। वो एक तरीका है फॉर्म लेने का। अच्छा, और तरीके क्या है? और तरीके हैं, एक तो ऑनलाइन पेमेंट और एक डिमांड ड्राफ्ट का तरीका है।
ऑनलाइन पेमेंट का तरीका क्या है कि आप वेबसाइट में जाएंगे, वेबसाइट में आप अपनी डिटेल्स डालेंगे, ऑनलाइन पेमेंट करेंगे। अपनी डिटेल्स का मतलब है कि जो भी बच्चे की डिटेल्स हैं, साथ में अपना एड्रेस, और उस एड्रेस में आपको आपका फॉर्म RIMC भेजेंगे। आपको एक अमाउंट उसमें पे करनी पड़ती है and that that amount is six hundred rupees, ठीक है, छः सौ रुपये। वैसे तो पाँच सौ रुपये का फॉर्म आता है, आप ऑफलाइन पाँच सौ में मिल जाएगा, लेकिन क्योंकि ऑनलाइन पेमेंट में बाय पोस्ट वो फिर आपको भेजेंगे, तो जो भी RIMC का खर्चा है उसमें वो उसको ऐड करके छः सौ रुपये का आपको ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ता है for general candidates and five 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 for S C S T candidates, ठीक है। क्या पता इस बार कुछ चेंजेस हो सकते हैं, कुछ अपडेशन हो सकता है। जैसे ही नया NOTIFICATION आएगा मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि पहले से पेरेंट्स अवेयर हों कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स RIMC के लिए इंपॉर्टेंट है, क्या क्या रिक्वायर्ड है एप्लीकेशन फॉर्म को भरने के लिए, ताकि आप अभी से उस वो सारी चीज़ें इकट्ठा कर लो या उनके लिए अप्लाई कर लो, ताकि लेटर स्टेजेस में जब एकदम NOTIFICATION आएगा और कुछ ही आ, समय बचेगा फॉर्म को भरने का, तो उस वक्त वो पैनिक वाली सिचुएशन नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो you should be prepared already, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, RIMC की वेबसाइट में जाकर आप ऑनलाइन फॉर्म मंगा सकते हैं पेमेंट करके। इसका क्या तरीका है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, आप जैसे वेबसाइट में आप गूगल में जाकर RIMC सर्च करेंगे, आप ये R I M C, R I M C dot G O V dot in, this is the official website. आप जैसे इस, इस ऑफिशियल वेबसाइट में जाएंगे, इस तरह का, इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा RIMC का। आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे जैसे ही, तो यहाँ पर आप देख रहे हो, ये देखो online payment for RIMC prospectus application form. इसको आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से वो लिंक खुल जाएगा जिसके थ्रू आप RIMC का एप्लीकेशन फॉर्म मंगा सकते हैं। साफ साफ लिखा है डिमांड ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। तो ये RIMC की ऑफिशियल वेबसाइट में ही देखने को मिलेगा आपको। तो यहाँ पर क्या क्या डिटेल्स मांगी है, स्टूडेंट का first name, middle name, last name, student का कॉन्टैक्ट नंबर, उसकी डेट ऑफ बर्थ, उसकी एज, आधार नंबर, कैटेगरी कौन सी, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि कैटेगरी वाइज फॉर्म्स सस्ते महंगे मिलते हैं, ठीक है। Father's name, mother's name, domicile, सारी डिटेल्स आपको डालनी है, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिन पेरेंट्स ने डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं बनाया बच्चों का, उसको बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में मैं आगे बात करने वाला हूँ। फिर एड्रेस डालना है प्रॉपरली, ठीक है, कोई स्पेशल कैरेक्टर मत डालिएगा, ओके। कभी कभी कॉमा भी नहीं लेता, तो बिना कॉमा एंड ऑल स्पेस दे, दे दीजिएगा, बस आपके यहाँ पहुँच जाएगा। Country, state, select city, village, ठीक है, पिन कोड और जो भी रिमार्क्स आपको डालने हैं वो डालकर आप यहाँ से पेमेंट करके इसको सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ही सक्सेसफुल हो जाएगा, पेमेंट हो जाएगी, आपके पास 10 से 15 दिन के अंदर फॉर्म आ जाएगा। कभी कभी इसमें रिस्क रहता है, बहुत सारे पेरेंट्स ने कहा कि हम तक फॉर्म नहीं पहुंचा है या हम हमारे पास फॉर्म लेट पहुंचा है, तो ऐसे रिस्क से बचने के लिए या तो आप देहरादून आकर फॉर्म ले सकते हैं, या तो जो दूसरा तरीका है डिमांड ड्राफ्ट वाला, उसके उसके थ्रू आप मंगा सकते हैं, ठीक है। या आप हमसे भी संपर्क कर सकते हैं अगर ऐसी सिचुएशन आती है तो। मैं चाहूँगा, पहले तो मैं यही प्रेफर करूँगा कि आप इन्हीं मेथड्स को अप्लाई करें, इन्हीं तरीके से आप फॉर्म को ऑब्टेन करें। अगर कोई प्रॉब्लम आपको ज़्यादा होती है तो फिर आप हमसे भी संपर्क कर सकते हैं, okay. So this is one of the way जो मैंने आपको बताया, ठीक है। इसी के अलावा आप क्या कर सकते हैं, you can go for demand draft. Okay, देखिए बाय सेंडिंग डिमांड ड्राफ्ट, ये अगला पॉइंट है। तो आप क्या करेंगे, जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है आपका उसको आप कैसे ऑब्टेन कर सकते हैं, और, और ये ध्यान रखना कि एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर आपको प्रॉस्पेक्टस भी मिलता है, साथ साथ में booklet of old question papers भी मिलता है, ठीक है। तो इसमें साफ साफ लिखा है the prospectus cum application form. तो एप्लीकेशन फॉर्म के साथ RIMC का लेटेस्ट आपको क्या मिलेगा, प्रॉस्पेक्टस। मैं आपको दिखाता हूँ, ये प्रॉस्पेक्टस है, क्या क्या चीज़ें मिलती हैं आपको, आई विल शो यू, ठीक है। देखिए ये इस तरीके से एनवलप में आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, ऐसे एनवलप होगा, आई होप कि आपको दिख रहा हो। ओके, थोड़ा सा ब्राइटनेस है ज़्यादा। साथ में आपको ये RIMC की तरफ से प्रॉस्पेक्टस देखने को मिलेगा RIMC का, ठीक है। इसमें सारी डिटेल्स हैं RIMC के बारे में एंड ऑल, क्या क्या चीज़ें वो प्रोवाइड करते हैं। साथ ही साथ you will get this kind of application forms, ठीक है। टू दो एप्लीकेशन फॉर्म्स मिलेंगे आपको ऐसे, मैं आपको दिखाता हूँ। इसको मैं अभी आपको स्क्रीन में भी दिखाऊंगा, मैंने इसकी पीडीएफ बना रखी है और कैसे भरेंगे उसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। इस तरीके के दो एप्लीकेशन फॉर्म्स मिलते हैं आप लोगों को, ठीक है। This light green colour, okay. और उसके अलावा दो एनवेलप्स मिलते हैं, उन एनवेलप्स को भी मैं आपको अभी दिखाऊंगा, ठीक है। साथ में you will get two envelopes like this, जिसमें एक एनवेलप में तो आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को भेजेंगे विद डॉक्यूमेंट्स और दूसरे एनवेलप में अपनी डिटेल्स डालकर और पोस्टेज स्टैम्प लगाकर ये आप भेजते हैं, जिसमें आपके पास एडमिट कार्ड आता है, ठीक है। इनके बारे में मैं अभी बात करूंगा डिटेल में, ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो, पेरेंट्स कोई गलती ना करें, ठीक है। और साथ ही साथ ये लास्ट सेवन ईयर्स की एक आपको ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स की बुकलेट मिलती है, ठीक है, जिससे आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ मिलती है। तो इस एप्लीकेशन फॉर्म को बोलते हैं प्रॉस्पेक्टस कम एप्लीकेशन फॉर्म। और साथ ही साथ आपको इसके साथ क्या देखने को मिलेंगे, you will you will get the old question papers booklet also, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, डिमांड ड्राफ्ट बनाएंगे एक छः सौ रुपये का for general candidates and five fifty five for S C S T. और उस डिमांड ड्राफ्ट को आप किसके नाम पे बनाएंगे, in favour of the commandant RIMC Dehradun. जो ड्रॉई ब्रांच रहेगी that will be State Bank of India, Tel Bhavan, Dehradun. Bank code ये है, सारी चीज़ें, ठीक है। तो वैसे इस बार ना ये जो आ, आपका ये जो ब्रांच है सारी चीज़ें चेंज हो चुकी है, तो आप इस डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू अभी नाम मंगवाते हुए लेटेस्ट NOTIFICATION का वेट कीजिएगा, ओके। ये डिमांड ड्राफ्ट वाला तरीका अभी ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि कभी कभी बैंक अकाउंट्स चेंज होते हैं RIMC के। तो आप इस वीडियो को देखकर इस तरीके से डिमांड ड्राफ्ट बनाकर मत मंगवाना RIMC का फॉर्म, क्योंकि हो सकता है कि इस बार के NOTIFICATION पर कुछ ना कुछ चीज़ें बदल सकती हैं, okay. I will intimate you, you do not worry. अगर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स भरे जाएंगे तो मैं आपको सूचना ज़रूर दूंगा, but this is the way, ठीक है। डीडी के थ्रू भी आप एप्लीकेशन फॉर्म्स अपने मंगा सकते हैं। अभी काफ़ी समय है हमारे पास NOTIFICATION का, आप लोग ज़रूर वेट कीजिएगा, ओके।
Okay, so this are the way कि आप मंगा सकते हैं। देखिए डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए वो भी मैं डिस्कस कर लेता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे मंगवाना है वो तो आपको समझ में आ गया, ऑनलाइन कैसे मंगवाएंगे, डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू कैसे मंगवाएंगे, या फिजिकली खुद आप RIMC जाकर कैसे ले सकते हैं। और अब भेजना कैसे है उसके बारे में भी बात करते हैं, भरेंगे कैसे, लेकिन क्या क्या डॉक्यूमेंट साथ में चाहिए आपके एप्लीकेशन फॉर्म को जब आप एप्लीकेशन फॉर्म को भर के भेजेंगे, वो मैं बात कर लेता हूँ। देखिए एक तो birth certificate is very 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 important, ठीक है, which is which should be issued by MCD municipal corporation या आपका ग्राम पंचायत। उसके अलावा डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, S C S T certificate है वेयर एप्लीकेबल, जो लोग S C S T candidate है उनके लिए S C S T certificate भी इंपॉर्टेंट है। A certificate from principal of the current school in which candidate studying, ठीक है, तो ये तो बहुत ईजिली बन जाता है, जिस स्कूल में बच्चा पढ़ रहा हो उस स्कूल से एक बोनाफाइड बनता है ना, और वो बच्चे का उसमें नाम मेंशन होता है, बच्चे की डेट ऑफ बर्थ मेंशन होती है as per the school records, और कौन सी क्लास में वो मेंशन होता है, उसमें बच्चे की फ़ोटो भी लग रही होती है और साथ ही साथ उसमें प्रिंसिपल के सिग्नेचर भी रहते हैं। आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी लगेगी दोनों तरफ की, एक तरफ की मत दे देना, ठीक है, और साथ में दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें चाहिए रहती हैं। ओके, अच्छा, उसके अलावा लास्ट डेट लास्ट ईयर पंद्रह अप्रैल 2023 दी थी, ठीक है, तो इस बार अप्रैल पंद्रह अप्रैल 2024 होने के चांसेस हैं, ठीक है, वो हम लोग जब NOTIFICATION आएगा तो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो कैसे मंगाना है एप्लीकेशन फॉर्म वो आपने देख लिया। अब देखते हैं कि आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे भरेंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले हमने डिस्कस किया था NOTIFICATION के बारे में। फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में NOTIFICATION आ जाएगा। NOTIFICATION आते ही फिर आप कैसे एप्लीकेशन फॉर्म को मंगाएंगे वो हमने देखा, ठीक है। हमने हमने तीन तरीके देखे बेसिकली। एक तो आप खुद RIMC जा सकते हैं, दूसरा आप ऑनलाइन के थ्रू मंगा सकते हैं, तीसरा डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू मंगा सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा अब आप कैसे फॉर्म भरेंगे उसके बारे में बात करते हैं, let's discuss about it, okay. तो ये इस तरीके से जो मैं आपको ऐसे हाथों में दिखा रहा था, तो ये वो एप्लीकेशन फॉर्म है, ठीक है। मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ इसे, ओके। तो इस तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म है जिसे आप भर सकते हैं, ओके। इसे ब्लू या ब्लैक बॉल पेन से भरा जाता है और बच्चा अपनी हैंड राइटिंग में भरता है खुद, ठीक है। तो यहाँ पर साफ साफ लिखा है form to be filled up by the candidate in his own handwriting in capital letters, okay. मैं एक एक चीज़ें आपको पॉइंट डिस्कस करता हूँ। देखिए यहाँ पर बच्चे की फोटोग्राफ लगेगी और नीचे बच्चे के साइन होंगे, जिससे मैं अपने साइन कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से, ओके। यहाँ पर यहाँ पर फिर बच्चे का नाम कैपिटल लेटर्स में, जो भी बच्चे का नाम है, बच्चे की date of birth, religion, okay, nationality Indian, height बच्चे की क्या है आप सेंटीमीटर में भी बता सकते हैं, ठीक है।
आप सेंटीमीटर में भी बता सकते हैं, फीट इंचेस में भी बता सकते हैं, एज ए विश। बच्चे का वेट क्या है केजी में बताइएगा, क्या वेट है बच्चे का। आई विजन क्या है, ठीक है, चेकअप करवा लीजिएगा। वैसे तो सिक्स बाई सिक्स ही देखने को मिलती है बच्चों की, लेकिन अगर आपको लगता है कि आई साइट वीक है तो आप चेकअप करा सकते हैं। अदरवाइज अभी तो सिर्फ रिटर्न एग्जामिनेशन है तो सिक्स बाई सिक्स आप डाल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बाद में प्रॉपर चेकअप तो होगा ही। जेंडर कौन सा है बच्चे का वो मेंशन कर लीजिएगा, मेल है फीमेल है। State of domicile Uttarakhand, Uttar Pradesh जो भी है। आइडेंटिफिकेशन मार्क, ओके, कौन सा आइडेंटिफिकेशन मार्क है बच्चे पे, उसकी बॉडी पे, ठीक है, वो आप लिख सकते हैं। चेहरे पे कोई तिल मोल हो सकता है, कोई कट का मार्क हो सकता है, ठीक है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है दोनों मेंशन करना है, अगर एक हो तो चलेगा, अगर दो मार्क्स है तो दोनों मेंशन कर सकते हैं। Examination centre name, this is very important, ठीक है। अब एग्जामिनेशन सेंटर नेम बच्चे का कहाँ होता है, जिस जिस स्टेट का बच्चा होता है उस स्टेट की कैपिटल में होता है। जैसे उत्तराखंड में जो एग्जामिनेशन सेंटर होता है वो होता है देहरादून, ठीक है, और उत्तर प्रदेश में लखनऊ। तो उस तरीके से आप मेंशन करेंगे। कैंडिडेट का आधार नंबर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फादर या मदर का आधार नंबर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब जैसे आप जो एग्जाम देने वाले हैं इस बार, date of exam is going to be first and second June 2024। वैसे तो एक दिन होता है, ये पुराने फॉर्म्स हैं, पुराने प्रोस्पेक्टस के फॉर्म्स हैं, इसलिए दो डेट्स दे रखी है। और इसका जो टर्म स्टार्ट होगा वो होगा जनवरी वाला, स्प्रिंग टर्म है, जनवरी वाला होगा, तो यहाँ पर 2025 लिख लीजिएगा, ठीक है, जनवरी 2025। तभी तो हम 2025 के अकॉर्डिंगली बच्चों की डेट ऑफ बर्थ देख रहे थे, ठीक है, कि वो साढ़े ग्यारह से तेरह साल का होता है नहीं होता, फर्स्ट जनवरी 2025 में। इसको फिल करने के बाद ये नीचे वाला फिल नहीं करना, ठीक है, अभी जून वाले एग्जाम की बात कर रहे हैं। अगर दिसंबर वाला एग्जाम होता तो फिर यहाँ 2024 लिखते और यहाँ पर जुलाई 2025 मेंशन करते, ओके। उसके बाद अगर आपके जो आपके मेंबर्स हैं फैमिली के, भाई या बहन, उसके बारे में आप डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं अगर कोई है। सीरियल नंबर वन, ठीक है, ऑर्डर में दीजिएगा, ठीक है, जो एल्डर है पहले उनका, ठीक है, फिर जो छोटे हैं उनका, तो यहाँ पर उनका नाम और उनकी डेट ऑफ बर्थ आप मेंशन कर सकते हैं, ओके। अच्छा, उसके बाद फादर्स नेम, ठीक है, फादर्स ऑक्यूपेशन, उसको स्पेसिफाई कीजिएगा। Do not write businessman, do not write government employee, जो भी स्पेसिफिक हैं। जैसे मेरे फादर क्या हैं, असिस्टेंट इंजीनियर या एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इन पीडब्ल्यूडी, तो मैं स्पेसिफिकली उसको मेंशन करूंगा, ओके, तो उसको स्पेसिफिकली मेंशन करना ज़रूरी है। फादर की क्या एनुअल इनकम है उसके बारे में भी आप अपने पेरेंट्स से जानकारी ले सकते हैं, उसको फिल करना ज़रूरी है। Mother's name, mother's occupation, please उसको भी स्पेसिफाई करें, ठीक है। अगर आपकी मदर हाउसवाइफ है तो उसको मेंशन करें। और मम्मी की एनुअल इनकम अगर है तो ठीक है, नहीं है तो आप नॉट एप्लीकेबल लिख सकते हैं, एन ए। फिर अपना परमानेंट एड्रेस, जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है विथ पिन कोड।
उसके अलावा फिर आपका एड्रेस ऑफ करस्पॉन्डेंस, जहां पर आपका एडमिट कार्ड आएगा, अगर दोनों सेम है तो फिर आप दोनों same as it is copy कर लीजिए। अगर आपका एड्रेस ऑफ करस्पॉन्डेंस कुछ और है, जैसे होता है ना गांव का एड्रेस को परमानेंट एड्रेस, आप कहीं सिटी में रह के तैयारी कर रहे हो तो वहाँ पर आप चाहते हो कि आपका एडमिट कार्ड आए, या पापा की जहाँ पोस्टिंग है आपके फादर की, ठीक है, तो वो आप एड्रेस ऑफ करस्पॉन्डेंस में लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छे से लिखिएगा क्योंकि आपको एडमिट कार्ड यहीं आएगा। वैसे तो साथ में एनवलप मिलेंगे जिसमें आप एड्रेस लिखोगे, अभी मैं उसके बारे में बात करूंगा, विद पिन कोड, ओके। उसके बाद टेलीफोन नंबर ऑफिस का अगर कोई है या रेजिडेंस का कोई टेलीफोन नंबर है तो आप लिख सकते हैं, अदरवाइज डायरेक्टली मोबाइल नंबर लिखें और फिर ईमेल आईडी लिखें, ठीक है। उसके अलावा name and address of school in which presently studying. अच्छा, ईमेल आईडी भी आप कैपिटल लेटर्स में लिख सकते हैं, जैसे जैसे फॉर एग्जांपल मेरी मेल आईडी है सूरज सेवन आर्या, तो मैं कैपिटल में लिख सकता हूँ at the rate Gmail dot com, ठीक है, वो समझ जाएंगे, ओके। उसके अलावा name and address of the school in which presently studying. Address का मतलब डिटेल एड्रेस मत लिख लेना, कोई भी स्कूल हो, जैसे अगर दिल्ली पब्लिक स्कूल है पूरा लिखना दिल्ली पब्लिक स्कूल कॉमा करके देहरादून, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि पूरा एड्रेस आप डिटेल लिख रहे हो क्योंकि उतनी स्पेस मिलती नहीं है आपको। कौन सी क्लास में हो आप क्लास लिख लीजिएगा। Medium of instruction Hindi medium English medium वो लिखना है। And how many times appeared before for RIMC examination, give state roll number, date and year. अगर आपने पहले RIMC का एग्जाम दिया है तो वो रोल नंबर आपको याद होना चाहिए, कौन से डेट को हुआ था एग्जाम, वो कौन सा ईयर है वो आप इसमें मेंशन कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपके सिग्नेचर आ जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी आपको कॉलम छोड़ना नहीं है। उसके बाद brief resume of military service rendered by candidate father और नियर रिलेटिव if any. अगर आपके फादर आर्मी में है या कोई बहुत क्लोज रिलेटिव है आपके, नियर रिलेटिव है, अगर वो आर्मी में है या मिलिट्री सर्विस में है तो उनके बारे में आप यहाँ पर उनका डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन का मतलब है कि my father is so and so, posted in so and so place, okay, इस तरीके से आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। ज़्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं देना, आपके फादर की क्या रैंक है, ठीक है, और वो कहाँ पोस्टेड है अभी, कहाँ सर्विस दे रहे हैं, उसके बारे में आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। अगर कोई स्पेशल अचीवमेंट है, कोई अगर ऐसे कोई रेसिपिएंट हैं किसी गैलेंट्री अवार्ड के, तो वो भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा then special achievement in sports of the candidates and other fields. अगर कोई अचीवमेंट है स्पोर्ट्स में तो उसको आप ज़रूर यहाँ पर मेंशन करें, या कोई और भी फील्ड हो तो उसको भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। स्पेशल अचीवमेंट का मतलब कोई आउटस्टैंडिंग या आपके लिए कोई out of the box achievement नहीं है, कुछ भी आपने पार्टिसिपेशन भी किया है तो उसको भी आप मेंशन कर सकते हैं, ओके। चलिए, तो ये फिर यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि अगर आपने ऊपर वाली कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपने करेक्ट इनकरेक्ट डाली होगी तो हम आपका जो कैंडिडेचर है उसको रिजेक्ट कर लेंगे। डेट प्लेस आप मेंशन कीजिएगा। यहाँ पर पेरेंट्स के सिग्नेचर आएंगे, अगर पेरेंट्स नहीं तो गार्जियन के, और नीचे, और ये जो फॉर्म है ना एप्लीकेशन फॉर्म, देखिए you will get two application forms, मैंने आपको दिखाया था दो एप्लीकेशन फॉर्म्स मिलते हैं ऐसे, ये देखिए दो हैं मेरे हाथ में अभी।
I have two application forms, दोनों को एक ही तरीके से भरना ज़रूरी है प्रॉपरली, और दोनों को स्कूल में ले जाकर, यहाँ पर जब आप ये पूरी फॉर्मेलिटी कंप्लीट कर लेंगे, स्कूल में ले जाकर आपके प्रिंसिपल के सिग्नेचर उसमें होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। बिना उसके आपके एप्लीकेशन फॉर्म को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। और फॉर्म के लास्ट में यहाँ पर दिया भी रहता है, जिन डॉक्यूमेंट्स के बारे में हमने बात करी थी उसकी एक चेकलिस्ट दी रहती है कि आप देख लीजिएगा कि आपने इसमें फोटोग्राफ फिक्स करी नहीं करी, ठीक है। दो फोटोग्राफ फिक्स्ड होंगी क्योंकि दो फोटोग्राफ्स दो एप्लीकेशन फॉर्म्स हैं, साथ में एडिशनल दो फोटोग्राफ्स आपको भेजनी है फॉर्म के साथ, ठीक है, जिसके पीछे बच्चे के सिग्नेचर होंगे। साथ साथ फोटोकॉपी ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट जिसको गजेटेड ऑफिसर से आप अटेस्ट करवाएंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। उसके साथ साथ स्कूल से जो बोनीफाइड बनेगा, मैंने बात करी थी ना स्कूल के बोनीफाइड की, तो स्कूल से जो बोनीफाइड बनेगा वो होना चाहिए, वो तो ओरिजिनल होगा, ओरिजिनली आप भेजेंगे। साथ ही साथ सेल्फ एड्रेस्ड एनवलप, अभी उसके बारे में नीचे बात करेंगे, ठीक है। एक छोटा सा एनवलप होगा जिसमें आप अपना एड्रेस लिखेंगे, उसमें फोर्टी टू रुपीज़ की स्टैम्प लगवाएंगे आप, ताकि RIMC को ईजी रहे आपको एडमिट कार्ड भेजने के लिए, ठीक है। उसके अलावा डोमिसाइल सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी गजेटेड ऑफिसर से अटेस्टेड, और फोटोकॉपी ऑफ आधार कार्ड जो सेल्फ अटेस्टेड होगी, उसमें बच्चा साइन कर सकता है। तो ये क्रॉस चेक कर सकते हो आप, ठीक है। ये सेवन जो डॉक्यूमेंट्स हैं, ये जो लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स है, इसको आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर साथ में जो आपको एनवलप दिए जाते हैं वो भी, ये बड़ा वाला एनवलप है, ठीक है, इसको मैं सीधा करके आपको दिखाता हूँ इस तरीके से। ये बड़ा वाला एनवलप है, इसी एनवलप के अंदर आपके आपका पूरा जो एप्लीकेशन फॉर्म है, दो एप्लीकेशन फॉर्म जाएंगे, और जो चेकलिस्ट में लिखा हुआ था ना वो सारे इसके अंदर जाएंगे। वो छोटा सा एनवलप भी जाएगा इसके अंदर जिसमें आपने अपना सेल्फ एड्रेस लिखा होगा, ओके। तो ये बड़ा वाला एनवलप है, इसमें कहाँ भेजना आपको application form, this is very important, अभी मैं बात करूंगा। कभी कभी पेरेंट्स गलती से RIMC को ही भेज देते हैं, ओके, देहरादून में, तो रिजेक्ट हो जाता है उनका फॉर्म। अपने अपने स्टेट्स के रिस्पेक्टिव एजुकेशन सेंटर्स में इन फॉर्म्स को भेजना पड़ता है, और वो अभी आपको इसके साथ एक एक ब्रोशर, इन्फॉर्मेशन ब्रोशर मिलता है, उसमें सारा वो दिया रहता है, उसके बारे में भी मैं अभी बात करूंगा आपसे, ठीक है। तो वो एड्रेस कौन सा आएगा अभी मैं बात करूंगा, this address is very important. और साथ साथ आप यहाँ पर अपना एड्रेस लिख लीजिएगा, फ्रॉम यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर मेंशन करना ना भूलें, ठीक है, ताकि अगर कोई गलती हो जाए तो आपको फ़ोन करके वो इत्तला कर दें, ठीक है। उसके साथ जो छोटा एनवेलप है वो भी मैं आपको दिखा दूँ, ये है वो छोटा एनवेलप, ठीक है, जिसमें वो आपका एडमिट कार्ड भेजेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना एड्रेस लिखना है, सेल्फ एड्रेस, ताकि RIMC को प्रॉब्लम ना हो आपको एडमिट कार्ड भेजते वक्त। और साथ में फोर्टी टू रुपीज़ की स्टैम्प भी लगेगी, तो आप पोस्ट ऑफिस से फोर्टी टू रुपीज़ की स्टैम्प ले सकते हैं और उस स्टैम्प को इसमें पेस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये सारा उस बड़े वाले एनवेलप के अंदर जाएगा, ये छोटा वाला एनवेलप भी और साथ साथ दो एप्लीकेशन फॉर्म्स और जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी, ठीक है, वो सब आ जाते हैं एक ही में, ओके। ये फिर आपकी जो इन्फॉर्मेशन ब्रोशर है उसके बारे में बात कर लेते हैं। This is your information brochure, ठीक है। ये वो गाइडलाइंस है एडमिशन की जो आपको साथ साथ प्रॉस्पेक्टस के साथ ही मिलती है, एप्लीकेशन फॉर्म के साथ ही मिलती है, ठीक है। तो इस गाइडलाइंस को पढ़ना भी इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर एक मैं सेपरेट वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, अभी मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, ऑलरेडी हम बहुत सारी बातें इसमें डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। इसमें सारी वो इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, बहुत डिटेल्ड में है, इसमें मेडिकल के बारे में भी दिया है, ओके, सारी चीज़ें दी हैं इसमें। एज लिमिट्स तो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है, साढ़े ग्यारह से तेरह साल, लेकिन वो जो एज का ब्रैकेट होता है वो देखना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ये फर्स्ट एंड सेकेंड जून 2024 वाली बात हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, जिसमें फर्स्ट जनवरी 2025 में बच्चा साढ़े ग्यारह से तेरह के बीच में होना चाहिए। जनवरी टर्म 2025 होगा ये, ठीक है। फर्स्ट और सेकेंड जनवरी 2024 वाले एग्जाम के लिए अगेन जुलाई टर्म 2025 और फर्स्ट जुलाई 2025 के अकॉर्डिंगली साढ़े ग्यारह से तेरह साल के बीच में होना चाहिए बच्चा, ठीक है। ये during the time of admission वाली डेट्स हैं। लेकिन हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि हम अपना एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ भेजेंगे, कहाँ भेजेंगे, बच्चों को बड़ा कन्फ्यूजन रहता है, वही मैं आपको लिस्ट दिखाना चाह रहा हूँ, ठीक है। इसमें और भी डिटेल्स दी हैं, इसके बारे में मैं अलग से चर्चा करूंगा, इस ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें भी चेकलिस्ट दी है जो ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। और एग्जाम्स के बारे में और भी डिटेल्स हैं इसमें, सिलेबस भी दिया है, एक एक बहुत ही आ, आ, आप कह सकते हो जनरल सिलेबस दिया है, ठीक है। और कहीं ना कहीं हम लोग जो गुस्सा थे RIMC से वो इसी के वजह से थे कि उन्होंने सिलेबस ये दिया है और वो पूछ क्या रहा है मैथ्स के पेपर में, ठीक है, यू कैन अंडरस्टैंड. और मैं पेरेंट्स से कह भी रहा था कि इस सिलेबस के बेसिस पर आप चाहो तो RIMC को चैलेंज भी कर सकते हो, ठीक है। कोर्ट से कोर्ट से एक अकाउंटेबिलिटी रख सकते हो RIMC के लिए कि भैया आपने वो जो मैथ्स का पेपर दिया था किस बेसिस में दिया, दिस इज द सिलेबस, ठीक है। अब आप देख लीजिए सिलेबस में क्या है, ओके। तो ये सारा सिलेबस है जो RIMC प्रोवाइड करता है आप लोगों को। उसके बाद सब कुछ दे रखा है कि रिजल्ट्स के बारे में, final merit list and all, joining instructions के बारे में भी दिया है और इसके बारे में बात करेंगे हम लोग, ठीक है, अगले वीडियो में। लेकिन सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्या मान देखिए, ये एक तो एग्जामिनेशन सेंटर और आप आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ भेजेंगे, this is very important. Andaman Nicobar वालों का जो एग्जाम सेंटर होगा वो होगा पोर्ट ब्लेयर में, ठीक है। और जो उनका एप्लीकेशन फॉर्म जाएगा वो वहीं जाएगा, the principal Tagore government college of education, middle point, Port Blair, Andaman and Nicobar, pin number so and so, this is the address. तो RIMC को नहीं भेजना फॉर्म आप लोगों ने, ठीक है। दो तीन एग्जाम्पल्स और दे देता हूं मैं आपको, जैसे कि जैसे कि फॉर एग्जांपल दिल्ली वाले बच्चे कहाँ भेजेंगे, RIMC नहीं भेजना किसी को, दिल्ली वाले बच्चे दिल्ली में ही उनका the DDE the DDE exam room number so and so, directorate of education, government of NCT, old secretariat, Delhi, pin code दिया है, ठीक है। तो आपको अपने रिस्पेक्टिव ये जो आपको ये इन्फॉर्मेशन, ये गाइडलाइंस ब्रोशर मिला है ना।
RIMC prospectus form, application form के साथ। तो यहाँ यहीं से आप देखेंगे कि आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ भेजना है, ठीक है। सब सारे स्टेट्स के इसमें मेंशन्ड है, ओके, और उनके एग्जामिनेशन सेंटर भी मेंशन्ड है, ठीक है। पंजाब का चंडीगढ़ कैपिटल भी है, सिक्किम का गैंगटॉक, राजस्थान का जयपुर, नागालैंड का कोहिमा, इस तरीके से एग्जामिनेशन सेंटर पढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश का कहाँ होगा? लखनऊ में। उत्तराखंड का कहाँ होगा एग्जाम? देहरादून में। वेस्ट बंगाल का कहाँ होगा? कोलकाता में। उत्तर प्रदेश का कहाँ है? The deputy director of education, Madhyamik six region Shiksha Bhavan, 58 Jagat Narayan road, post office Chowk, Lucknow, Uttar Pradesh. This is the address of state authorities जहां पर आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भेजेंगे, ध्यान दीजिएगा। प्लस एक और कंफ्यूजन पेरेंट्स को रहता है कि सर हमारा जो डोमिसाइल है वो सपोज उत्तराखंड का है, लेकिन हम अभी यूपी में रह रहे हैं और हम चाहते हैं कि बच्चा लखनऊ में ही पेपर दे, लेकिन सीट फाइट कहाँ से करे वो? वो सीट फाइट उत्तराखंड से ही करे, होता भी ऐसे ही है। तो ऐसे बच्चे जिनके फादर सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं या आर्म फोर्सेस में हैं, वो तो होते ही सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, तो वो क्या कर सकते हैं कि जहाँ पर उनकी पोस्टिंग है वहाँ बच्चे को एग्जाम दिलवा सकते हैं। तो अपना एप्लीकेशन फॉर्म आप उसी स्टेट अथॉरिटी में भेजेंगे जहाँ पर जिस स्टेट के जिस स्टेट में आप एग्जाम देंगे, ठीक है। हाँ, फाइट किसी और स्टेट से कर सकते हैं। जैसे अगर मैं अभी अंडमान एंड निकोबार पोस्टेड हूँ तो मैं अपने बच्चे का एग्जाम पोर्ट ब्लेयर में ही दिलवाऊंगा। हाँ, वो उत्तराखंड की सीट ही फाइट करेगा, लेकिन एग्जाम के लिए वो वहीं दे सकता है, क्योंकि मेरे लिए प्रैक्टिकल नहीं है, फिजिबल नहीं है उसको एग्जाम के लिए स्पेसिफिकली उस एग्जाम के लिए उतने दूर से उत्तराखंड लाना, ठीक है। तो जो लोग अलग अलग जगह पोस्टेड हैं वो अपने ही स्टेट में एग्ज़ाम दे सकते हैं, ये प्रोविज़न है, ठीक है। हाँ, लेकिन एक सर्विस सर्टिफिकेट एडिशनल भेजना पड़ता है, ठीक है, ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। ओके, सो आई होप कि ये क्लैरिटी आ गई होगी। दिस वाज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आपको किस तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म भर के भेजना है उसके बारे में भी हम लोगों ने बात कर ली है। उसके अलावा कुछ मेडिकल इंस्ट्रक्शंस हैं, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। विजुअल स्टैंडर्ड्स भी दिए हैं इसमें, ठीक है, विल टॉक इन सारी डिटेल्स के बारे में हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो इन अ नटशेल आज हमने क्या बात करी, सबसे पहले वी हैव टॉक्ड कि कब NOTIFICATION आएगा, फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में NOTIFICATION आएगा। दूसरी चीज़ हमने बात करी कि आप किस तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म्स मंगाएंगे, how to obtain the application form which is very important. तीसरा पॉइंट हमने डिस्कस किया कि आप एप्लीकेशन फॉर्म को भरकर कैसे भेजेंगे और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है और कहाँ भेजेंगे, ठीक है। आई होप कि I have covered all the important areas. इसके अलावा भी अगर आपको डाउट हो तो नीचे कमेंट में हमें ज़रूर लिखिएगा या नीचे दिए गए नंबर्स पे व्हाट्सएप या आप कॉल भी कर सकते हैं ताकि हम आपके डाउट्स को रिजॉल्व कर सकें। और आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी तरीके के और भी वीडियोस हम लोग लेकर आएंगे जो कहीं ना कहीं आपको इन्फॉर्मेशन देगा इन, आ, स्कूल्स के बारे में। तो हमारा चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, hit the bell icon so that you can get all the important notifications. तो आई होप कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। That's all for today, bye bye, see you soon, जय हिंद।